हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं NewZ World India और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। दिल की बात जुबां तक लाने के लिए और अपने प्यार का इजहार करने के लिए वेलेंटाइन डे से अच्छा मौका कोई और नहीं मिलेगा। यूं तो प्रेम का इजहार कभी भी किया जा सकता है, लेकिन वेलेंटाइन डे के मौके पर इजहार करने का एक अलग ही मजा है। साल भर प्यार करने वाले इस दिन का इंतजार करते हैं क्योंकि ये दिन प्रेम करने वालों के लिए काफी खास होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वेलेंटाइन डे के पीछे भी एक कहानी है? देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
वेलेंटाइन डे एक ऐसा दिन जो पूरी तरह से प्रेम और प्रेमी जोड़ों के लिए समर्पित है। वैसे तो फरवरी का महीना वैलेंटाइन का महीना कहा जाता है, जिसकी शुरुआत सात फरवरी से होते ही प्रेमी जोड़ा वैलेंटाइन डे का इंतजार करना शुरू कर देते हैं और जो चौदह फरवरी तक अलग अलग दिन के रूप में मनाया जाता है। खासकर प्रेमी जोड़ों के लिए वैलेंटाइन डे का जश्न पूरे हफ्ते चलता है। प्रेमी प्रेमिकाओं को इस दिन का बेसब्री से इंतजार रहता है कि कब वैलेंटाइन डे की शुरुआत हो और अपने प्यार का वो इजहार और एहसास अनोखे तरीके से कर सके। इसमें अपने पार्टनर्स को प्रेमी जोड़े गिफ्ट्स, कार्ड, चॉकलेट देकर उन्हें स्पेशल महसूस कराते हैं। लेकिन इसे सेंट वैलेंटाइन डे या फिर सेंट वैलेंटाइन फीस्ट भी कहा जाता है। ये दिन प्यार के सेलिब्रेशन के लिए समर्पित है, जबकि वास्तव में ये शहीद सेंट वैलेंटाइन को सम्मानित करने के लिए एक छोटे से वेस्टर्न क्रिश्चियन फीस्ट रूप में शुरू हुआ था। बाद में किंवदंती के साथ इसे प्रेम से जोड़ दिया गया। First Valentine feast Pope Gelasius प्रथम की ओर से चार सौ छियानवे ईस्वी में चौदह फरवरी को एक कार्यक्रम के रूप में शुरू किया गया था। धीरे धीरे ये एक ट्रेडिशन बन गया जिस पर कपल फूलों, उपहारों और ग्रीटिंग कार्ड के माध्यम से एक दूसरे के लिए प्यार का इजहार करने लगे। प्यार के जश्न का ये स्पेशल ओकेजन अब सप्ताह भर का उत्सव बन गया है, जिसे वैलेंटाइन वीक भी कहा जाता है। ये वीक सात फरवरी को रोज डे से शुरू होता है और चौदह फरवरी को वैलेंटाइन डे के साथ समाप्त होता है। Valentine's Day celebration भारत में उन्नीस सौ बानवे तक नहीं होता था। यह आर्थिक उदारीकरण के अलावा टीवी विज्ञापनों और रेडियो कार्यक्रमों के जरिए फैला और उसी के बाद से इसकी शुरुआत हुई। Bureau report, News World India.
इस वीडियो में बस इतना ही, लेकिन आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और हमारी इस वीडियो को अपने लवर्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।